नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 2 मई 2024। राज्य में बीते दो तीन दिनों के दौरान ज़्यादातर भागों में लगभग लगभग 100 परसेंट मौसम शुष्क बना हुआ है। हालाँकि कल यानी तीन मई को कमज़ोर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से राज्य में एक बार फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। जो कुछ बीकानेर के भाग हैं, कुछ गंगानगर के आसपास के भाग है, कुछ जैसलमेर के भागों पर यहाँ तीन मई के दौरान छुटपुट जगहों पर मात्र कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। बाकी सभी क्षेत्रों पर लगभग लगभग अंठानवे परसेंट मौसम हल्के बादल तो कहीं कहीं कपासी बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। बीते दो दिनों से तापमान में कुछ बढ़ोतरी देखने को मिली है। अधिकतम तापमान अड़तीस से लगाकर चालीस डिग्री के आसपास रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन चार मई से तापमान में और बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। चार मई से लगाकर दस मई के बीच में अधिकतम तापमान, अगर जोधपुर और कोटा संभाग की बात करें, यहाँ पर अधिकतम तापमान चालीस से लगाकर छियालीस डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है और दिन में हीट चलेगी जोधपुर और कोटा संभाग के भागों पर। लेकिन आठ और नौ मई के दौरान एक सिस्टम एक्टिव फिर से होगा। बंगाल की खाड़ी पर बने परिसंचरण तंत्र के प्रभाव के कारण आठ मई के दोपहर के बाद में दक्षिणी और पूर्वी भागों पर बादलों का जमाव रहेगा। आठ, नौ, दस मई के दौरान कोटा संभाग और उदयपुर संभाग के भागों पर भी कहीं कहीं बूंदाबांदी तो कहीं कहीं मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। हालाँकि ग्यारह मई के दौरान भी जयपुर संभाग, भरतपुर संभाग के, अजमेर संभाग के जिलों पर बूंदाबांदी होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। कल तीन मई के दौरान जोधपुर, बीकानेर, गंगानगर और कुछ अनूपगढ़ के भाग हैं, बाड़मेर के क्षेत्र हैं, फलोदी के भागों पर दक्षिण पश्चिम धूल भरी हवाएँ चलेगी। हालाँकि ज़्यादातर क्षेत्रों में दोपहर तक वहाँ सामान्य रहेगी, लेकिन तीन मई के दोपहर के बाद में हवाएँ के झोंके तेज आने की संभावना है। लगभग पच्चीस से लगाकर तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज झोंके आने की संभावना है। जैसलमेर के इलाकों पर तीन और चार मई के दौरान बादल बने रहेंगे और छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं बूंदाबांदी भी होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। तो आप इसी channel पर पहली बार पधारें, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय राजस्थान।